बॉलीवुड के सो कॉल्ड प्यारे से चॉकलेट बॉय रणवीर, जो हर किसी के साथ प्यार कर चुके हैं, चाहे वो सल्लू की कैटरीना हो या रणवीर की दीपिका, आनंद की सोनम हो या फिर आमिर खान की बहू अवंतिका, सबसे नैन लड़ा बैठे हैं। अपने रणबीर बाबू, आप ये शायद जानते होंगे कि अगर कंगना रानावत ऋतिक का भंडा ना फोड़ती तो वो आज बच्चन परिवार के दामाद होते। और क्या आपको पता है कि पहले से शादीशुदा धर्मपाल जी ने हेमा मालिनी से शादी करने के लिए अपना धर्म बदलकर इस्लाम कबूल किया, पर क्यों? बताऊँगा बताऊँगा जनाब, और ये भी बताऊँगा कि किस किस बॉलीवुड सितारे ने ट्रू लव ट्रू लव बोलकर किसी और के लिए अपने पार्टनर की आँखों में धूल झोंकी। नंबर फाइव अब बात करते हैं हमारे चॉकलेटी बॉय रणबीर कपूर का, जिनके अब तक खबरों के हिसाब से बारह अफेयर रह चुके हैं। रणबीर कपूर को पहला प्यार तब हुआ जब वो फ़िल्मों के लाइट कैमरा एक्शन से बहुत दूर थे तो उनका पहला प्यार भी आमिर खान की लाडली भांजी, इमरान खान की प्रेजेंट वाइफ अवंतिका मलिक। लेकिन जब रणबीर फ़िल्मों में आने लगे तो नेम फेम के चकाचौंध में इन दोनों का प्यार धुंधला हो गया और आखिरकार दोनों के रास्ते अलग हो गए। लेकिन उसके बाद उनकी लाइफ में आई पापा की परी यानी सोनम कपूर, जिनके साथ रणबीर कपूर ने 2007 में सांवरिया फ़िल्म बनाई और इसी के साथ दोनों के लिंकअप की खबरें गर्म होने लगी। लेकिन इस बारे में ना तो सोनम कुछ बोली और ना ही रणबीर, मामला ठंडा पड़ गया। फिर 2010 में जब अनजाना अनजानी फ़िल्म आई तो रणबीर बाबू के साथ देसी गर्ल प्रियंका चोपड़ा के लिंकअप की खबरें भी सामने आने लगी। लेकिन मीडिया के सामने दोनों ने अपने बीच सिर्फ़ दोस्ती का ही रिश्ता बताया और मामला खत्म कर दिया, जिसके बाद उनकी लाइफ में आई दीपिका पादुकोण, जिनके साथ रणबीर कपूर का प्रेम प्रसंग सुर्खियाँ बटोरने लगा। तो ये दोनों एक दूसरे के लिए इशारों इशारों में प्यार ज़ाहिर करते हुए भी नज़र आए। लेकिन तभी 2009 में रणबीर को साइन किया गया अजब प्रेम की गजब कहानी में, जिसमें उनके साथ को स्टार विदेशी बाला कैटरीना कैफ, जिनको देखकर अपने चॉकलेटी बॉय का दिल जोरों से धड़का और उन्होंने तोड़ दिया दीपिका का दिल। और आखिरी बार दोनों 2013 में आई फ़िल्म ये जवानी है दीवानी के साथ नज़र आए। कहा जाता है कि दीपिका इनकी वजह से डिप्रेशन में भी थी, पर यह बात कितनी सच है, इसकी कोई जानकारी नहीं। रणबीर आगे बढ़ गया और अपना पूरा टाइम कैट को देने लगा। पर 2012 में आई फ़िल्म रॉक स्टार ने एक बार फिर से रणबीर बाबू को बेवफा बना दिया और कैटरीना से उड़कर उनका दिल नरगिस फाखरी पर आ गया। मतलब ये समझ लो कि ऐसे ही आँखों की गुस्ताखियाँ करते करते अब तक रणबीर बाबू के ग्यारह अफेयर रह चुके हैं। बारहवीं में महेश पुत्री आलिया अटकी हुई है। खबरें तो यही आ रही है कि फाइनल तो यही है, लेकिन क्या पता बाबू के आवारा दिल का। नंबर फोर, धर्म ने बदला धर्म माँ। अपने धर्म पाजी ने तो अपने दूसरे प्यार को पाने के लिए अपना धर्म ही बदल डाला। ये बात तब की है जब 1970 में हेमा और धर्मपाल जी पहली बार तुम हसीना मैं जवान के सेट पर मिले और धर्मेंद्र हेमा मालिनी को अपना दिल दे बैठे। अब 1975 में शोले के बीच दोनों में नजदीकियाँ बढ़ने लगी, जिसके बाद दोनों ने शादी का फैसला ले लिया। लेकिन धर्मेंद्र जहाँ पहले से शादीशुदा।
और दो बच्चों के बाप है तो दूसरी तरफ़ हेमा मालिनी की पूरी फैमिली इस शादी से नाखुश थी। साथ ही धर्मेंद्र की पहली पत्नी प्रकाश कौर उन्हें तलाक देने को तैयार नहीं थी, लेकिन धर्मेंद्र हेमा मालिनी अब शादी करने का फैसला कर चुके थे। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक बीच का रास्ता निकाला गया और वो रास्ता था इस्लाम। धर्मेंद्र ने हेमा के साथ अपना धर्म बदलकर इस्लाम कबूल किया, जिसके बाद धर्मेंद्र के पास दो बीवियाँ एक साथ रखने का अधिकार हो गया। हालाँकि इस फैसले से दोनों परिवारों में कोई खुश नहीं था, फिर भी मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी? तो खुशी खुशी दोनों की शादी हो गई। हेमा मालिनी धर्मेंद्र की दो बेटियाँ, ईशा देओल और आहना देओल हुई। लेकिन इस शादी के बाद धर्मेंद्र का पहली बीवी के साथ सिर्फ़ दिखावे का रिश्ता रह गया। नंबर थ्री पर है अब नवाबी शौक। दोस्तों, इस मामले में अपने छोटे नवाब साहब की तो बात ही कुछ और है, जिनको अपने उम्र की लड़कियों में थोड़ा कम इंटरेस्ट है। शौक बड़ी चीज़ है, अब आप ही देख लो, पहली बीवी बारह साल बड़ी और दूसरी दस साल छोटी। क्यों भैया, अपनी उम्र वाली ने भाव नहीं दिए क्या? कुछ उसी तरह 1991 में अपनी पहली वाइफ अमृता सिंह जी को सैफू मियाँ दिल दे बैठे और घर वालों के खिलाफ जाकर उन्हें पटौदी खानदान की बहू बना लाए। और कुछ ही सालों बाद इनके घर में दो नन्हे मुन्ने खेलने लगे। नाम है सारा अली खान और इब्राहिम अली। अब अमृता तो घर संभालने लगी, लेकिन अपने सैफू मियाँ का दिल अभी भी नया कुछ ढूंढ रहा था। तभी वो टकराए इटालियन मॉडल रोजा कैटइलियाना से और हो गई आँखें चार। तो काफ़ी सालों तक उस इटालियन मॉडल से चुप चुप के मिलते रहे। लेकिन एक दिन जब घर में पता चला तो अमृता सिंह ने क्लेश मचा दिया, जिसके बाद सैफू मियाँ और अमृता मैडम की तेरह साल की शादी का सत्यानाश हो गया और अमृता घर छोड़कर अपने बच्चों के साथ चली गई। लेकिन 2004 से 2007 तक डेट करने के बाद सैफू भैया की दूसरी मैडम के साथ भी छटपट हो गई। अब ये नहीं पता कि क्या हुआ, लेकिन 2007 में भैया ने उनसे भी ब्रेकअप कर लिया। लेकिन तभी उनकी ज़िंदगी में लक्स वाली रोशनी लेकर आई कपूर खानदान की लाडली बेबो, जिन्होंने सामने से उन्हें प्रपोज किया और 2012 में दुनिया भर के खिलाफ जाकर शादी भी कर ली। शादी के बाद से हो गया भैया का आँगन फिर से हरा भरा और दो अनमोल रत्न आँगन में किलकारियाँ करने लगे और तीसरा जल्दी होने वाला है। नंबर टू, पीके नीली थिरकन। ये बात तो आप शायद ही जानते होंगे कि अपने अमीर भाई के तीन औरतों से बच्चे हैं, दो शादीशुदा घर वालियों से और तीसरी बाहर वाली से, जिनको भैया ने छुपा रखा था। उनका नाम है जेसिका हाइंस और उनके घर के चक्कर में ही उनकी पहली शादी का सत्यानाश हो गया। अब हुआ कुछ ऐसा था कि जेसिका मैडम एक पत्रकार थी और ब्रिटेन से बिग बी की ऑटोबायोग्राफी बनाने मुंबई आई थी और आमिर खान गुलाम मूवी की शूटिंग कर रहे थे। इसी बीच आमिर सर जी की उनसे मुलाकात हो गई और इश्क वाला लव हो गया। दोनों की नजदीकियाँ बढ़ती गई, जिसका परिणाम ये हुआ कि जेसिका मैडम ने नन्हे मुन्ने वाली खुशखबरी सुना दी। अब आमिर खान तो फुल टेंशन में आ गई। अब ये बात जब उनकी पहली पत्नी रीना दत्त को पता चली तो वो बच्चों को लेकर आमिर खान से अलग हो गई और इस तरह उनकी सोलह साल पुरानी शादी पूरी तरह बर्बाद हो गई।
और कुछ दिन जेसिका के साथ रहने के बाद भैया पीके भैया का इनके साथ भी नहीं जमा। और फिर 2001 में आई एवरग्रीन फ़िल्म लगान की शूटिंग जिसमें उनकी मुलाकात हुई असिस्टेंट डायरेक्टर किरण राव से। और फिर से हो गया मिस्टर परफेक्शन को इश्क वाला लव। और चार साल डेटिंग करने के बाद 2005 में दोनों ने शादी कर ली और सेटल हो गए। कुछ टाइम बाद 2011 में सरोगेसी से इनका एक बेटा भी हुआ जिसका नाम रखा गया आज़ाद। और इसी के साथ इनके फैमिली एक बार फिर से सेटल हो गई। लेकिन अब फिर से खबरें आ रही हैं कि आमिर खान को अपनी बेटी से प्यार हो गया। मेरा मतलब है दंगल में ऑन स्क्रीन बड़ी बेटी बनी फातिमा से। और ये बात उनके धर्मपत्नी किरण राव को कुछ जमी नहीं, इसीलिए दोनों ने अपनी सोलह साल पुरानी शादी को खत्म करने का फैसला लिया। अब ये बात कितनी सच है वो तो आमिर और सना और किरण राव ही जाने। नंबर वन, भाड़ में गया पहला प्यार। दोस्तों, इस लिस्ट में अपनी नीली नीली आँखों से जादू करने वाले हैंडसम हंक ऋतिक रोशन का नाम भी शामिल है, जिन्होंने अपने पहले प्यार वाइफ सुजैन को सन 2000 में सुजैन को अपनी दुल्हनिया बनाकर घर ले आए। बस हो गई इनके प्यार की जीत। अब सन 2001 में आई उनकी फ़िल्म यादें, जहाँ इनके अपोजिट में आई करीना कपूर यानी बेबो, जिसके बाद करीना कपूर की नीली आँखें ऋतिक पर भारी पड़ गईं और वो उनकी खूबसूरती के कायल हो गए। 2003 में आई फ़िल्म में मैं प्रेम की दीवानी हूँ करने के बाद उनके प्यार के चर्चे बॉलीवुड की गलियों में आम हो गए और ऋतिक के फैमिली को ये नागवार गुजरा, जिसकी वजह से ऋतिक ने करीना कपूर से दूरियाँ बना ली और 2010 में आई फ़िल्म काइट इनकी मैरिड लाइफ में तूफ़ान बनकर आई। फ़िल्म की मेन हीरोइन थी बारबरा मोरी, जिन जिसके साथ ऋतिक की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री उनके फ़ैन को तो पसंद आई थी, लेकिन रिश्ता ज़्यादा टाइम नहीं चला। इसके बाद ऋतिक बिग बी की बेटी श्वेता नंदा को डेट कर रहे थे। उस वक्त श्वेता भी अपनी पति से लड़के मुंबई आई हुई थी। तो एक इंजरी के दौरान श्वेता ऋतिक से मिली और उनका काफ़ी ख्याल रखा और गुफ्तगू भी होने लगी। लेकिन तभी 2013 में क्रिश थ्री की शूटिंग के बाद कंगना रानावत ने ऋतिक के साथ अपने चक्कर के बाद पूरे मीडिया में फैला दी। जिसके बाद श्वेता का दिल टूट गया। दूसरी तरफ़ 2014 में उनकी वाइफ और उनका पहला प्यार सुजैन खान ने भी ऋतिक को डिवोर्स दे दिया। पर अब भी बच्चों की वजह से सुजैन और ऋतिक मिलते रहते हैं। लेकिन लेकिन लेकिन, इन डाइवोर्स की वजह सिर्फ़ ऋतिक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नहीं है, बल्कि सुजैन का अर्जुन रामपाल के साथ ज़्यादा रहना भी था, जिसके चक्कर में अर्जुन रामपाल की 21 साल की शादीशुदा लाइफ बर्बाद हो गई और उनकी वाइफ मेहर ने उन्हें डाइवोर्स दे दिया। तो ये थे कुछ ऐसे मामले जिन्होंने सामने रहकर अपने पार्टनर की आँखों में धूल झोंकी और दिल को प्रसाद की तरह किसी को भी बांट दिया। लेकिन आपके हिसाब से इंडस्ट्री में सबसे बड़ा कौन है चीटर? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।